हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका special kitchen 9 में। आज मैं आपको मात्र चावल और चीनी से bihar famous anarsa की रेसिपी बताऊंगी जो काफ़ी टेस्टी होती है। सभी जगह में जैसे पकोड़े का क्रेज होता है बारिश के दिनों में, वैसे ही बिहार में ये अनरसे का क्रेज होता है जो काफ़ी टेस्टी होती है, लेकिन इसे कड़ी मशक्क़त के साथ बनाया जाता है। अगर इसे गलत तरीके से बनाए तो बिल्कुल ही हार्ड बनती है और बिल्कुल ही अच्छी नहीं बनती है। तो आज मैं आपको बिल्कुल हलवाई स्टाइल परफेक्ट तरीका आज मैं बताने वाली हूँ अनरसे की। इससे आप अगर बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनेगी और बहुत ही लाजवाब बनेगी। इस रेसिपी को बिहार में बारिश के समय में आने वाली त्यौहार जैसे तीज हो गई और महाराष्ट्र में दिवाली के मौके पे बनाई जाती है। अगर आपके भी अनरसे बिल्कुल हार्ड और अच्छे नहीं बनते हैं तो ये रेसिपी बिल्कुल आपके लिए है। अगर मेरे तरीके से एक बार इस रेसिपी को आप ट्राई करेंगे तो बिल्कुल ही अच्छी बनेगी और बिल्कुल ही परफेक्ट बनेगी। तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को। तो इसके लिए मैंने ली है, ये देखिए दो ग्लास आप मेज़र कर ले, कोई भी आप बर्तन को मेज़र की तरह यूज कर सकते हैं। तो मैंने इसमें लिए हैं दो गिलास अरवा चावल। ये देखिए दो गिलास आपको अरवा चावल लेने हैं। थोड़े सेंटेड होंगे तो ये काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा और थोड़े नए वाले ले तो ज़्यादा अच्छे होंगे। ये देखिए ये दो गिलास मैंने नापे थे इस ग्लास से, आपको भी इसी गिलास से लेना है और अच्छे से आपको बिल्कुल ही धो के इसको अच्छी तरह से साफ़ कर देने हैं। और धो के साफ़ करने के बाद आपको ये देखिए दो दिन इसे लगातार पानी में अच्छी तरह से भिगोए रखना है। चौबीस घंटे में इसे लगातार आपको पानी को चेंज करते रहना है। चौबीस घंटे हो एक बार फिर चेंज करें और फिर चौबीस घंटे हो तो फिर एक बार चेंज करें। इससे क्या होंगे, अनरसे हमारे काफ़ी सॉफ्ट बनेंगे। वही तरीका है, हलवाई लोग भी इसी तरह बनाते हैं। और अच्छे और दो दिन पानी में भिगोने के बाद आप इसे एक कॉटन के कपड़े में निकाल ले और ये देखिए पंखे के नीचे आपको आधा घंटे के लिए इसे सूखने के लिए छोड़ देना है। ये देखिए पंखे के नीचे छोड़ना है, धूप में बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। ये अच्छी तरह से पंखे के नीचे छोड़ दे, आधे घंटे में ये बहुत ही अच्छी तरह से सूख जाएगी। ये देखिए अभी भीगे हुए हैं, इसे सभी पानी को अच्छी तरह से निकाल लेने हैं, ड्रेन आउट कर लेने हैं। और ये देखिए हमारे ये चावल अच्छी तरह से सूख गए हैं और इसे थोड़ा सा मैश करके देखिए ये अच्छी तरह से रफली मैश हो जा रहे हैं, बहुत ही ईजी तरीके से अच्छी तरह से टूट जा रहे हैं। तो यही सिंबल है कि हमारे अच्छे तरह से चावल पक चुके हैं। अब मैं क्या करूंगी, एक मिक्सर के पोट लूंगी और उसी में सभी को ये देखिए मैं फिर से दिखा रही हूँ, बहुत ही अच्छी तरह से ये हमारे चावल फूल चुके हैं। अब मिक्सर के पोट में इसे बिल्कुल ही बारीक पीसना है आपको, बिल्कुल ही फाइन पाउडर मेरा बन चुका है। अगर आपके एक बार में फाइन पाउडर नहीं बनता है तो आप दो से तीन बार अच्छी तरह से इसे चलाएं और बिल्कुल ही फाइन पाउडर बनाना है, नहीं तो इसे आप चाल के भी यूज कर सकते हैं। आप इसे चलनी के द्वारा चाल ले और इसे बिल्कुल ही फाइन पाउडर का यूज करना है। और ये है दोस्तों ग्लास, ये देखिए मैंने दो गिलास इसी गिलास से चावल लिए थे, तो वही गिलास से आपको पहले चीनी पीस लेनी है, उसके बाद आपको एक गिलास चीनी का पाउडर लेना है। ये देखिए पहले चीनी को पीस ले, उसके बाद आपको मेज़र करना है। डायरेक्ट आपको चीनी इसी तरह आप मेज़र नहीं कर सकते, नाप नहीं सकते, नहीं तो ज़्यादा हो जाएगी। और फिर मैंने इसमें डाला है एक चम्मच घी। ये देखिए घी से इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है और ये बहुत ही मुलायम डो हमारा बनके तैयार होता है। ये देखिए सभी को आपको इसी तरह मैश करना है लगातार। ये देखिए चीनी में बहुत ज़्यादा मात्रा में पानी होती है, नमी होती है, तो आपको बिल्कुल हल्का पानी देना है या दूध देना है। ये देखिए हल्के से मैंने दूध डाला है, बिल्कुल हल्का दूध डालना है, नहीं तो ये क्या हो जाएंगे, आप ज़्यादा दूध या पानी का इस्तेमाल करेंगे तो ये बहुत ही गीले हो जाएंगे और जो ये हमारे अनरसे की जो शेप है वो अच्छी नहीं आएंगी। ये देखिए अच्छी तरह से मैं मैश कर रही हूँ और बिल्कुल ही आपको कम दूध का यूज करना है। और ये देखिए मेरा डो तैयार हो चुका है। अब मैं इसे क्या करूँगी, अभी बिल्कुल नहीं बनाना है, इसे एक दिन के लिए आप फ्रिज में छोड़ दें और एक दिन के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए एक दिन फिर मैंने छोड़ा है, उसके बाद अब ये परफेक्ट हमारा डो तैयार हो चुका है। ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट डो हमारा तैयार हुआ है। अब मैं इसे और भी सॉफ्ट और, और भी टेस्टी बनाने के लिए मैंने इसमें ऐड किया है दो चम्मच, ये देखिए मैंने तिल यूज किया है। तिल आप इसमें ज़रूर अंदर से डालें। और फिर से मैंने आधा चम्मच देसी घी का यूज किया है। इससे क्या होगा कि एक बार और अच्छे से डो को आप सेट कर लें अच्छी तरह से, इजी से हाथों से मसल मसल के अच्छी तरह से आपको मिक्स कर लेने हैं। तिल भी अच्छे से मिक्स हो जाएंगे और ये जो डो है मेरे अच्छी तरह से सॉफ्ट भी हो जाएंगे, क्योंकि एक दिन हमने इसे फ्रिज में छोड़ दिया था। और ये देखिए डो हमारा तैयार हो चुका है। लगभग तीन दिन का समय लिया है हमने। ये देखिए अच्छी तरह से डो बिल्कुल ही परफेक्ट तैयार हो चुका है। और आपको जितने भी साइज में बनानी है उसी अनुसार आप अनरसे की गोली बना लें ये, लेकिन थोड़े बड़े ही साइज में बनते हैं। अगर थोड़े छोटे बनेंगे थोड़े हार्ड हो जाएंगे, इसीलिए मैंने हल्के से एक साइड ये तिल को कोट किया, दोनों साइड बिल्कुल भी नहीं करते हैं। और देखिए मैंने एक साइड अच्छी तरह से कोट कर लिया है और तेल हमारी अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। आप चाहे तो घी में भी बना सकते हैं। और ये देखिए मैंने अनरसे को डाल दिया है और बिल्कुल भी अभी टच नहीं करना है। ये भी मेन सीक्रेट टिप्स होती है जो हलवाई अक्सर नहीं बताते हैं। ये देखिए आपको बिल्कुल भी इसे टच नहीं करना है। ये धीरे धीरे जैसे ये पकेगी ये खुद ही ऊपर आएगी। और गैस की फ्लेम भी बिल्कुल आपको मीडियम रखनी है, ज़्यादा तेज नहीं करना है, नहीं तो ये ऊपर से पक जाएंगे और अंदर से बिल्कुल ही कच्चे रह जाएंगे। देखिए धीरे धीरे ऊपर आ रही है। तब तक फिर मैंने एक और डाल दिए इसमें अनरसे और ये देखिए धीरे धीरे पकते जाएंगे और इसमें आपको लगभग पंद्रह से बीस मिनट का टाइम लगेगा। और इसी तरह आपको एक करछी लेनी है और इसे ऊपर की तरफ फ्लो करने हैं। ये अनरसे एक ही तरफ से सेके जाते हैं, दोनों तरफ से बिल्कुल नहीं सेके जाते हैं, इसलिए ऊपर का कलर इसका हल्का सा वाइट होता है और नीचे से गोल्डन होता है। ये देखिए एक तो इस बार आप तीज में ये बहुत ही टेस्टी अनरसे की रेसिपी जरूर बनाएं और बिल्कुल ही अच्छी तरह से बनाएं ताकि वो सभी को पसंद आए। और आप इसे एक महीने तक आराम से स्टोर कर सकते हैं। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं।
और ये।
रेसिपी की अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो एक लाइक जरूर करें। तब तक के लिए बाय बाय।